1971 की तरह फिर टूट सकता Pakistan, भारतीय सेना के सामने घुटने टेकता पाक, पाकिस्तानी सेना पर इमरान का हमला, Imran Khan ने सरकार को जमकर धोया।
नमस्कार, स्पेशल स्टोरी देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रिया बिष्ट। आज Pakistan की 1971 की कहानी पर नजर डालेंगे। 1971 में क्या Pakistan के हालात थे और क्या 1971 वाले हालात Pakistan में फिर से आने वाले हैं? 1971 वही साल है जब Pakistan पूर्वी और पश्चिमी हिस्से में बटा था। तब साफ तौर पर बटी थी Pakistan की सियासत। वहीं Pakistan का 1971 को याद करने का मतलब है भारतीय सेना से हुई हार को याद करना, उस आत्मसमर्पण को याद करना जो आधुनिक इतिहास का सबसे बड़ा है। यहाँ पर हम 1971 का जिक्र बार-बार इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि Pakistan में पाकिस्तानी सेना और Imran Khan आमने सामने हैं और Imran Khan बार-बार 1971 का जिक्र कर रहे हैं। Pakistan के पूर्व प्रधानमंत्री Imran Khan ने चेतावनी दी है कि Pakistan तबाही की तरफ बढ़ रहा है और East Pakistan जैसी स्थितियां फिर से पैदा हो सकती हैं। वहीं Imran Khan 1971 को याद करते हुए अपने समर्थकों को 1971 के कई किस्से सुना रहे हैं। विरोध मार्च निकाल रहे Pakistan के पूर्व प्रधानमंत्री Imran Khan पर पिछले साल जानलेवा हमला हुआ था। पैर में गोली लगी, पट्टी बांधे मरीजों वाली ड्रेस में जब वो पहली बार बयान देने आए तो क्रिकेट का एक किस्सा सुनाया।
मैं बांग्लादेश में प्रदर्शनी मैच खेलने गया था, तब मेरी उम्र थी 18 साल। हमने भारत के खिलाफ दो मैच जीते। मुझे हैरत हुई कि स्टेडियम के अंदर और बाहर हर बांग्लादेशी Pakistan जिंदाबाद के नारे लगा रहा था। उस दिन मुझे एहसास हुआ कि Pakistan से बांग्लादेश का अलगाव सबसे बड़ी ट्रेजेडी थी।
फिर करीब छह महीने बीते कि Imran Khan को फिर से अपने क्रिकेट के दिन याद आ गए। इस बार भी उन्होंने समर्थकों के लिए फिर से 1971 का एक किस्सा निकाला। एक बार फिर उनकी कहानी थी पूर्वी Pakistan की।
मार्च 1971 में अंडर 19 का मैच खेलने के लिए मैं पूर्वी Pakistan गया था। मुझे अब भी याद है कि वहाँ के लोगों में कितनी नफरत भरी थी हमारे लिए। उस समय भी उन्होंने मीडिया पर नियंत्रण किया और इस वक्त भी मीडिया पर बंदिशें हैं।
Imran Khan ने अपने समर्थकों को ये दोनों किस्से इसीलिए नहीं सुनाए क्योंकि उन्हें अचानक से पुराने दिनों की याद आ गई थी, बल्कि पीटीआई चीफ के ये बयान पाकिस्तानी सेना और Shehbaz Sharif सरकार को घेरने के लिए है। और इसकी हकीकत ये है कि Imran Khan के तेज रफ्तार बयान के आगे सेना और सरकार बिना हेलमेट के खड़ी है। Imran Khan का बार-बार 1971 की याद दिलाना सीधा इशारा कर रहा है पाकिस्तान की सबसे बड़ी नाकामी का। वो बार बार पांच दशक पहले के हालातों के साथ पाकिस्तान के अभी के हालातों की तुलना कर रहे हैं। कई मौकों पर वो शेख मुजीबुर रहमान का जिक्र भी कर चुके हैं।
पूर्वी पाकिस्तान के साथ गलत हुआ। शेख मुजीबुर रहमान ने बहुमत हासिल किया था, लेकिन उन्हें सत्ता नहीं सौंपी गई और फिर वही किया जा रहा है।
इन सब बयानों से इमरान का पहला मकसद है सेना को जनता के सामने कमजोर जाहिर करने का। 1971 पाकिस्तानी सेना के लिए सबसे बड़ी दुखती रग है, जिसने पूरे मुल्क पर हारी हुई कौम का तमगा लगा दिया। वहीं इमरान को सत्ता में लाने वाले पूर्व पाकिस्तानी सेना प्रमुख जनरल कमर जावेद बाजवा ने तो Imran Khan के बयान से किनारा कर लिया है। उनका कहना है कि 1971 की हार राजनीतिक असफलता थी, सैन्य नहीं। लेकिन दूसरी तरफ इमरान का कहना है कि सेना की उस असफलता में इस्टेब्लिशमेंट की भी बराबरी की साझेदारी थी। वहीं साल 1971 में ही पाकिस्तानी सेना ने भारतीय सेना के सामने घुटने टेके थे, जिसकी ओर इशारा करते हुए Imran Khan ने पाकिस्तानी सेना पर हमला किया है।
आप में अगर दम है तो देश के अंदर मेरे राजनीतिक समर्थकों पर उसे मत आजमाइए। एक बार पहले भी आप लोगों ने ऐसा किया था और तब देश टूट गया। फिर से वही हालात बन रहे हैं।
इमरान के बयानों को देखने के बाद जो दूसरा मैसेज निकल रहा है वो सीधे सीधे सरकार के लिए है। पीटीआई को सत्ता भले संसद में गंवानी पड़ी, लेकिन उसका खेल रचा गया बाहर रावलपिंडी में। देखा जाए तो सेना ने एक तरह से हिसाब बराबर किया। उसने ही Imran Khan को इस काबिल बनाया था कि वो पीएम पद तक पहुंच सके, और जब उन्होंने अपने आकाओं से बाहर जाने की कोशिश की तो उसने ही उन्हें वापस विपक्ष में पहुंचा दिया। पाकिस्तान में यही तो होता आ रहा है। बल्कि इमरान को शुक्र मनाना चाहिए था कि वो पहले पीएम बने अपने देश के, जिसे सेना ने सीधे तौर पर नहीं हटाया, जो हटा संसद में बहुमत साबित नहीं कर पाने से। लेकिन Imran Khan जानबूझकर ये सारे तथ्य नज़रअंदाज कर रहे हैं। वो मानते हैं कि इस समय देश में उनसे बड़ा कोई नेता नहीं है और चुनाव होने चाहिए ताकि वो बहुमत साबित कर फिर से इस बात को साबित कर चुके। इमरान बार बार 1971 का नाम लेकर सरकार को याद दिला रहे हैं शेख मुजीबुर रहमान की। जब पाकिस्तान पूर्वी और पश्चिमी हिस्से में बटा था तब साफ तौर पर बटी थी उसकी सियासत भी। पूर्वी हिस्से यानी आज के बांग्लादेश के इकलौते स्वीकार्य नेता थे शेख मुजीबुर रहमान। सर 1970 में हुए आम चुनाव में उन्होंने पूर्वी पाकिस्तान में क्लीन स्वीप किया था। पूर्वी पाकिस्तान में सीटें ज़्यादा थी और उसी वजह से आम चुनाव में मुजीबुर रहमान को बहुमत मिल गया। इसके बाद भी जनरल हयाय और पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी के जुल्फिकार अली भुट्टो इस बात पर राजी नहीं हुए कि मुजीबुर रहमान को सत्ता सौंप दी जाए। वहां से जो असंतोष उभरा उसने पाकिस्तान के दो टुकड़े करा दिए। अब थोड़ा पूर्वी और पश्चिमी पाकिस्तान के बीच के विवादों की बात करते हैं। पाकिस्तान बना एक धर्म के आधार पर, लेकिन बनने के साथ भी ये कभी एक नहीं रह पाया। एक था पश्चिम पाकिस्तान, पंजाबी, पश्तून और मुहाजिरों का देश। दूसरा हिस्सा पूर्वी पाकिस्तान, बंगालियों का ठिकाना। आबादी और संसाधनों के लिहाजे से पूर्वी भाग आगे था, लेकिन सत्ता में हनक रहती पश्चिम की। देश के बजट का एक चौथाई हिस्सा ही पूर्वी पाकिस्तान को मिल पा रहा था। भौगोलिक दूरी, भाषा का अंतर और इसके अलावा पूर्वी पाकिस्तान के पास राजनीतिक भेदभाव भी हो रहा था। वहीं गौर करने वाली बात यहाँ पर यह है कि 1971 में पूर्वी पाकिस्तान के बांग्ला भाषियों पर अत्याचार हो रहे थे। अब वही सब किया जा रहा है बलूचिस्तान में। ये इलाका भी करीब पाँच दशक से सुलग रहा है। स्थानीय लोगों का कहना है कि सेना के अफसर और राजनेता उनका शोषण कर रहे हैं।
मुजीबुर रहमान को सत्ता सौंपने के बजाय जुल्फिकार अली भुट्टो ने आवामी लीग और सेना को टकराव के रास्ते पर खड़ा कर दिया। नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी आज वही कर रहे हैं।
इन सब से Imran Khan लोगों को एहसास कराना चाहते हैं कि उनके साथ भी मुजीबुर रहमान जैसा अन्याय हो रहा है। हकीकत में वो मुजीबुर रहमान को याद नहीं कर रहे और ना ही उनसे उनको कोई हमदर्दी है। वो तो एक तरह से ब्लैकमेल करने के लिए ये नाम इस्तेमाल कर रहे हैं। अभी इमरान दूसरों पर दोष डाल रहे हैं, लेकिन टकराव का जो रास्ता उन्होंने चुना है वो भी पाकिस्तान का कोई भला नहीं करने वाला है। लेकिन क्या Imran Khan की तुलना में थोड़ी भी सच्चाई है और पाकिस्तान फिर से टूटने की कगार पर पहुंच सकता है? तो चलिए आज के और 1971 की तुलना करते हैं। ये तो जग जाहिर है कि पाकिस्तान के आज के हालात कैसे हैं। पाकिस्तान आज ज़्यादा गहरे संकट में दिख रहा है। इस समय पाकिस्तान में राजनीतिक और आर्थिक दोनों तरह की परेशानियां हैं। जनता महंगाई और बेरोजगारी से जूझ रही है। आटे की लाइनों में मरने मारने को लोग उतारू हैं। Shehbaz Sharif खुद दर्जनों विदेशी दौरे कर चुके हैं ताकि कहीं से तो मदद मिल सके, लेकिन नाकाम दिख रहे हैं। इससे पहले जब जब ऐसे हालात बने तब तब सेना ने कमान संभाली, लेकिन इस बार सेना खुद भी कटघरे में है। इमरान ने उसी सेना पर कई आरोप मढ़ दिए हैं। Imran Khan कई बार सेना पर आरोप लगाते रहते हैं। स्पेशल स्टोरी में आज हमने बात की पाकिस्तान के आज के और 1971 के हालातों की और इन्हीं हालातों को लेकर Imran Khan की चेतावनी की। ये तो आने वाले वक्त में साफ हो जाएगा कि पाकिस्तान के हालात 1971 जैसे होते हैं या उससे भी खराब। स्पेशल स्टोरी में आज के लिए इतना ही। कल फिर पेश होंगे एक खास कहानी के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए capital TV uttar pradesh. धन्यवाद।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूँ। मैं लोगों के बीच रहता हूँ, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूँ। पब्लिक और Politics की हर नब्ज को खूब पहचानता हूँ। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूँ। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV uttar pradesh.